आप लोगों के माद्यम से नरेंद्र मोधी जी तक अगर मेरी बात पहुँच रही हो तो मोधी जी कान खोल कर सुन लीजिए अपने चेले अडानी को भी बता दीजिए उसको भी बोले कान खोल कर सुन ले अपनी पूरी की पूरी भारती जन्ता पार्टी और सारी जाचे जन्सियों को बता दीजिए सब लोग कान खोल के सुन लीजिए अडानी के घोटाले पर पूरे देश में आपको बेनकाब करूँगा आपने महा घोटाला किया है उसके बगले में आप और आपकी पार्टी और आपकी जाचे जन्सियां मुझे फासी पे चड़ाना चाहें तो चड़ा दें उसकी कोई चिंता नहीं है और जहां तक मेरे अपने जीवन का सवाल है पूरी इमानदारी के साथ पूरा जीवन जिया हूँ आकास से लेके पाताल तक जाच कराओ जितनी हिम्मत और जितनी एजन्सियां है तुम्हारी जाच कराओ कुछ भी अगर मिल जाए तो भ्रस्टाचार के मामले में जो सजा लिखी हो उससे दस गुना ज़्यादा सजा दो मैं कह रहा हूँ लेकिन अडानी के गोटाले पर छोड़ूँगा नहीं कान खोल के पुरे देश के भाज़पाईयों सुन लो जितनी मनाय गालियां दो भारत माता की संपतियों को लूटने का काम किया है तुम लोगोंने लाखों करोर का कोईला लूटने का काम किया गैस लूटने का काम किया बिजली पानी सड़क को लूटने का काम किया बैंकों को लूटने का काम किया लाइसी को एस बी आई को लूटने का काम किया सी पोर्ट और एरपोर्ट को लूटने का काम किया आडानी के जरिये तालिबान से ड्रक्स मंगा कर किसे देश को बदनाम और बर्बाद करने का काम तुमने किया है ये बात एक नहीं एक हजार बार तक बोलता रहूंगा अंतिम सांस तक बोलता रहूंगा और ऐसी बंदर गुड़किया मैंने राजनीती में बहुत देखी है ये भाजपाई बच्चों से मैं कहना चाहता हूँ ऐसे मत खेलो मेरे साथ ऐसे बहुत मैंने बंदर गुड़किया अपनी जिन्दगी में देखी है जितना दम है सारी एजनसियों को लगाओ लेकिन अडानी के घेट भोटाले पे छोड़ूँगा नहीं